देखने में रेडियो टेलिस्कोप बृताकार बड़ी छत्री की तरह दिखता है। वैसे अगर आपकी घर में डिश एंटना दी लगा हो तो आपको बता दे कि रेडियो टेलिस्कोप देखने में कुछ उसी तरह दिखता है। प्रंटू आकार में उसे काफी बड़ा होता है, जो इसे काफी शक्तिशाली बनाता है। दोस्तो रेडियो टेलिस्कोब एक बहुत ही सरल सिधान पर काम करता है, जिसके बारे में आप इस वीडियो में आगे खुद बखुद जान जाएंगे। वैसे रेडियो टेलिस्कोब के अंदर आपको मुख्य रूप से तीन कॉम्पोनेंट देखने को मिल सकते हैं। पहला एंटिना, दूसरा रिसिवर और तीसरा है रिकॉर्डर। हर एक कॉम्पोनेंट का अपना ही एक अलग काम होता है और अपनी खासियत भी। वैसे इनके बारे में हम आगी विसार से बात करेंगे। जारतर लोगों को अंटिना के बारे में आवेशे ही कुछ न कुछ तो जरूर पता होगा। लेकिन दोस्तों रेजियो टेलिस्कोप के अंदर अंटिने का काम सिर्फ रेजियो तरंगों कोई खटा करना नहीं होता। इसे खटा करके रिसिवर के पास भेजना भी होता है। वैसे रेजियो टेलिस्कोप में अंचिने के तौर पर एक पेरबॉलिक डिश का उपियोग किया जाता है।